Maharashtra विधानसभा चुनाव की सभी 288 सीटों पर मतदान पूरा हो चुका है। इसमें 4136 उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम में कैद हो चुकी है। बुधवार को मतदान खत्म होने के साथ ही तमाम आए एग्जिट पोल में बीजेपी की अगुवाई वाली महायुति की सरकार बनने की संभावना जताई गई है, जबकि महाविकास अघाड़ी को बहुमत से दूर बताया गया है। हालांकि महाराष्ट्र चुनाव के फाइनल नतीजे तो शनिवार को आएंगे, जिसके बाद ही असली तस्वीर साफ हो पाएगी। महाराष्ट्र में चुनाव का वोटिंग ट्रेंड अलग ही कहानी बयां कर रहा है। सूबे के मतदाताओं में पिछली बार से ज्यादा उत्साह दिखा है। 288 विधानसभा सीटों पर मतदान पैंसठ दशमलव एक एक फीसदी रहा, जबकि 2019 के विधानसभा चुनाव में इकसठ दशमलव चार फीसदी वोटिंग हुई थी। महाराष्ट्र में पिछले चुनाव में चार फीसदी वोटिंग बढ़ी। वोटिंग क्या महायुति का खेल बिगाड़ेगी या फिर महाविकास अघाड़ी की सत्ता में वापसी की उम्मीदवारों पर पानी फेर देगी? महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए देर रात आए आंकड़ों के मुताबिक पैंसठ दशमलव एक एक फीसदी मतदान हुआ। सूबे में सबसे ज्यादा वोटिंग कोल्हापुर में हुई। यहां पर वोटिंग छिहत्तर दशमलव दो पाँच फीसदी रही, तो सबसे कम मतदान मुंबई सिटी में बावन दशमलव शून्य सात फीसदी रहा। महाराष्ट्र के सियासी इतिहास में पैंसठ फीसदी के पार महज दो बार वोटिंग हुई है। एक बार उन्नीस सौ पंचानवे के विधानसभा चुनाव में तब इकहत्तर दशमलव छह नौ फीसदी रही और 2024 में पैंसठ दशमलव एक एक फीसदी वोटिंग हुई। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में मतदान के ट्रेंड को देखें तो मराठवाड़ा इलाके के जिलों में बम्पर वोटिंग रही है, जबकि मुंबई के इलाके में वोटिंग कम रहा। कोल्हापुर में पिछले चुनाव की तुलना में 26 फीसदी मतदान ज्यादा रहा। मराठा आरक्षण आंदोलन का केंद्र रहा, जहां पर मनोज जरांगे धरने पर बैठे थे, उस जालना में सात फीसदी ज्यादा वोटिंग हुई। ऐसे में ऐसे में यह बात साफ जाहिर है कि जिन इलाकों में मराठा आरक्षण आंदोलन हावी रहा, वहां पर जमकर वोटिंग हुई है। वर्धा के इलाके में पिछली बार के बराबर ही मतदान देखने को मिला है। महाराष्ट्र का वोटिंग ट्रेंड अगर देखें तो 2014 के चुनाव में तिरसठ फीसदी मतदान हुआ था, जबकि 2009 में उनसठ फीसदी लोगों ने वोट डाले थे। 2004 की बात करें तो उस वक्त तिरसठ फीसदी मत पड़े थे। इससे एक बात साफ पता चलती है कि महाराष्ट्र में 60 फीसदी के आसपास ही वोटिंग होती रही है। इन चुनाव में ज्यादातर वक्त बीजेपी और शिवसेना के नेतृत्व में ही सरकार बनती रही है। 2009 के चुनाव की तुलना में अगर 2014 के चुनावों में 4 फीसदी वोटिंग बढ़ने से महाराष्ट्र की सत्ता बदल गई थी, तो बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी थी और पहली बार 100 से ज्यादा सीटों पर जीत दर्ज की थी। महाराष्ट्र में बीजेपी ने अपना मुख्यमंत्री पहली बार बनाने में सफल भी रही थी। कांग्रेस और एनसीपी ही नहीं, शिवसेना को भी नुकसान उठाना पड़ा था। इसके बाद 2019 में 2014 की तुलना में दो फीसदी घट गई थी, जिसका नुकसान कांग्रेस को उठाना पड़ा था। बीजेपी की सीटें भी घटी थी, लेकिन 105 सीट पर संतोष करना पड़ा था। 2019 में बीजेपी और शिवसेना मिलकर चुनाव लड़ी थी और कांग्रेस एनसीपी साथ किस्मत आजमाई थी। शिवसेना और बीजेपी गठबंधन को बहुमत मिला, लेकिन मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर के रिश्ते बिगड़ गए थे। उद्धव ठाकरे ने बीजेपी के साथ रिश्ता तोड़ करके कांग्रेस एनसीपी के साथ मिलकर सरकार बना ली थी। इसके चलते ही ढाई साल बाद शिवसेना में दो फाड़ हो गए। शिंदे ने शिवसेना के अड़तीस विधायकों के साथ लेकर बीजेपी के साथ सरकार बना ली। 2023 में अजित पवार ने शरद पवार से बगावत कर 40 एनसीपी विधायकों के साथ बीजेपी शिंदे की सरकार में शामिल हो गए। महायुति गठबंधन से बीजेपी सबसे ज्यादा एक सीट पर चुनाव लड़ रही है, तो शिंदे की शिवसेना ने इक्यासी और अजित पवार की एनसीपी उनसठ सीट पर चुनावी किस्मत आजमा रही है। बीजेपी ने चार सीटें छोटे दलों के लिए छोड़ी है, जिसमें रामदास अठावले की पार्टी आरपीआई, युवा स्वाभिमान पार्टी, जन सुराज्य शक्ति पार्टी। इसी तरह महाविकास अघाड़ी में 101 विधानसभा सीट पर कांग्रेस तो शरद पवार की एनसीपी एसपी छियासी और उद्धव ठाकरे की शिवसेना यूबीटी पंचानवे सीटों पर चुनाव लड़ रही है। इसके अलावा बसपा दो सौ सैंतीस पर, वीबीएस 200 सीटों पर, एआईएमआईएम 17 और सपा 9 सीट पर चुनाव लड़ रही है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में महायुति और महाविकास अघाड़ी के बीच भले ही कांटे की टक्कर हो, लेकिन पिछले छह चुनावों में किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला। इस बार भी किसी भी एक पार्टी को बहुमत मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। एग्जिट पोल में भी बीजेपी भले ही सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी है, लेकिन सौ सीट लेकिन सौ सीटों का आंकड़ा पार नहीं कर पा रही। इससे साफ जाहिर है कि गठबंधन की सरकार महाराष्ट्र में बनने वाली है। महाराष्ट्र में इस बार चार फीसदी वोटिंग पिछले चुनाव से ज्यादा हुई है। देश के कई राज्यों में अब तक जो वोटिंग का पैटर्न रहा है उसे अगर उसे देखें तो साफ जाहिर होता है कि जब ज्यादा वोटिंग होती है तो सरकार बदल जाती है। इसके अलावा अगर वोटिंग औसत यानी कि पिछले चुनाव के बराबर ही होती है तो सरकार बरकरार रहने की संभावना ज्यादा होती है। महाराष्ट्र में दो हज़ार चौदह में भी चार फीसदी वोटिंग बढ़ने से सरकार बदल गई है, लेकिन इसके अलावा हरियाणा में हुए चुनाव में देखें तो वोटिंग पिछले चुनाव के लगभग बराबर हुई थी। नतीजा बीजेपी की सरकार वहां पर दोबारा वापस आ गई। इतना ही नहीं, अपने दम पर बहुमत के साथ लौटी, उसके वोटिंग फीसदी में भी मामूली इजाफा देखा गया है। महाराष्ट्र में बढ़ा चार फीसदी वोट सियासी दलों की धड़कनें बढ़ा दी है, जिससे महायुति अपने लिहाज से देख रही है तो महाविकास अघाड़ी अपने सत्ता में वापसी का दावा कर रही है। लेकिन ये तो एग्जिट पोल है, ये तो ट्रेंड है। असलियत में महाराष्ट्र की जनता ने किसे चुना है वो तेईस नवंबर का इंतजार करना होगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।